दोस्तो नमस्कारा, सभी का सौगत है मेरे चैनल, टेक बाइक में और जैसा आपने वीडियो के टाइटल में पढ़ लिए होगा आज मैं आप सभी को एर कुल टेकनोलजी, ओईल कुल टेकनोलजी एंड लिक्विड कुल टेकनोलजी के बाले में बताऊंगा और सात ही चैनल, अगर अगर मैं आप कि बाइक की बात करों तो बाइक में क्या होता रोज डेला रोता है जब बाईक चलती है तो उसके जो पार्टस जैसे पिस्टन ऐसे उपर नीचे होते हैं जब पिस्टन बाईक के जब चलती है तो ताइम क्या होता है ना मतलब आप कहता है कि फ्रिक्सन जाद बढ़ जाता है और वो फ्रिक्सन को रेड्यूस करने के लिए उसमें इंजन ओयल क दाल देते हैं तो उससे क्या होता है नाल जो प्रिक्सल्स जो के आप के तौर माइप का जो Сब्सा-बाईक बड़ जाता है अब सिंपल सा कंसेप्क करें अच बाइक सब्सक्राइस, पहले होता है और पेट्रोल बर्णाउट हो इसलिए होता है ताकि आपका जो टायर होता है बाइक का वो भूम सके में मक्सक क्या होता है बाइक का चलना होता है तो चलाने के लिए बाइक को इंजन में पेट्रोल डाला जाता है और पेट्रोल डाला जाता है तो बाइक का जो टायर ह बनती ना कुछ कोई भी एनर्जी नी बनती और वो बन चाती है heat energy और वो heat energy ऐसी बनती है कि जो बाई का engine होता है वो गरम होना है start हो जाता है मतलब पुल मेला कि यह है कि जो petrol cumbers होगा मतलब cumberson होगा petrol का तो उसमें से 10% energy heat energy में तबदील हो जाएगी और वो heat energy क्या करेगी engine को गरम करना है start कर देगी और फ्रेंट्स अगर engine गरम होगा तो जो engine oil उसके अंदर डला रहेगा वो थिन हो जाएगा पतला हो जाएगा वो पानी के तरफ और फ्रेंट्स इसलिए company ने तीन technology अभी तक market में निकाली है पहली है air pull technology दूसरी है oil pull technology तीसरी है liquid pull technology और फ्रेंट्स अगर मैं air pull technology की बात तो आपने normal सा बहुत सारी bytes में 100-1.5cc की byte में देखा होगा नॉर्मल सा क्या रहता ने strips type की बनी रहती है engine में और फ्रेंट्स अगर जो मतलब strips type की रहती है उसके अंदर जो फिर थोड़ा का आप गैपिंग रहती हो वह इसलिए रखी जाती है ताकि जो आउटर बहार की हवा रहे जब आप चला रहे अपनी उसके प्रेंगा रहती है तो उसके बाहर जो हवा टकडाती है engine से और टक्राने पर क्या रहता है अधिशन जो रहता है वह ठंडा होता रहता है मतलब क्या बहुते हैं बाइट चलती भी रहती हो ताइम ठंडा भी होता रहता है और दूसरी टेकनोलजी ये है oil pull technology, oil pull technology में friends क्या होता है मतलब थोड़ा सा मतलब air pull technology में थोड़ा पा फेर बदल किया company ने company ने सोचा कि या 1.500cc की बाइक लिए heat जादा ही access में निकाल रही है उसको कैसे control करें उसको control करने के लिए company ने सोचा कि क्यों ना अगर हम इंजन oil को थोड़ी देर के लिए बाहर बज़ दें radiator में मतलब पूल मिला के आप यह समझे कि घर्म में अगर आपको लगती है तो आपको इस देर के लिए बाहर चले आचो तो प्रेंट यही सेम चीज इस engine oil pull technology में यू अच्छा लगेगा फिर वह वापस engine के अंदर चला जाएगा और इस technology में कुछ नहीं रहता जो बाइक का जो engine रहता है ना उस engine में से जब वह ज़्यादा मतलब गर्मी प्रड्यूस करता है engine तो वह engine oil जो रहता है वह भी गर्म होना स्टार्ट हो जाता है तो जब वह engine oil फिर बहार जाता है फिर गर्म होता है फिर बहार जाता है यह नॉर्मल सब इस technology में सेम सा process है और अगर मैं अपनी परसनल बात बता हूं तो मेरे को यह जो oil pull technology थी यह सबसे पहले मैं पडस उर 150 में देखी थी और friends oil pull technology में दोनों technology काम करती है air pull technology भी काम करती है और साती अब आ जाती है वो है liquid pool technology आपको मतलब सोच के थोड़ा जीव सा लग रहा होगा कि ये दोनों technology भी मतलब वाइक को जब वाइक की जब इतनी जादे heat निकलती है ये तीनों technology भी काम नहीं आती तो situation में company ने ये सुचा चलो यार आप तीसरी technology निकालते हैं और friends company ने वो तीसरी technology निकाले liquid cool technology और friends simple का concept है जो liquid cool technology है ये company ने कोई भार से कुछ एक्स्टा अपना धिमाग खर्च करके तो कोई technology नहीं निकाली है ये नॉर्मल सी गाड़ियों में चुलाई हुई technology बाइक में लगा दी गई है मतलब जो गाड़ियों के अंदर radiator वगरा होते हैं बड़े बड़े और coolant डाले जाते हैं गाड़ियों के अंदर ताकि वो थंडी हो सकें गाड़ियां लॉंग डाई पे चलते टाइम इसलिए वो ही radiator और वो ही coolant बगेरा बाइक में भी लगाने चालू कर दिये company में जैसे आपको ये जो liquid cool technology वो आपको AS200 में देखने को मिलेगी NS200 में Dominar 400 में KTM बगेरा की बाइक में आपको देखने के लिए मिल जाएंगी ये liquid cool technology और friends ये liquid cool technology क्या करती है मतलब जब आपका engine गरम होत blocks होते हैं वो blocks engine के अंदर के तरफ होते हैं बाहर से engine पूरा सपार्ट होता है आपको यहां पर दिख रहा होगा बाहर से engine पूरा सपार्ट होता है और अंदर के तरफ blocks निकले रहते हैं वो blocks में पूरा engine oil होता है वो circulate होता है और circulate होने के बाद coolant जो रहता है present बाहर के तर करता है गर्मी और वो पूरी एबवार्फ करके गर्मी रेडियेटर में भेजता है और रेडियेटर में जाके जो कूलेंट होता है वो सिंपली उस महाँ पर जाके ठंडा होता है और वापस से अपनी यही काम में हो जाता है मतलब मतलब यहां पे आपको फ्राइन पैन को गरम कर लिया अगर आप उस फ्राइन पैन के उपर पानी डाल दोगे नल चला के उस फ्राइन पैन के उपर अगर आप नल चला के पानी डाल लिया आपने तो क्या होता है आपने पानी डाला भाब बन गई पानी पानी गरम तवे पर बहुता है तवे के उपर गरम तवे के उपर अगर आप बहार से पानी डालेंगे तो क्या होता है पानी टकराता है तवे से और वह बहार उड़ जाता है वह सिंप्ली इसमें भी यह उता है कि आप यह समझें कि आपका का इन्जन थवा है त्वा अगर पानी के जबट का कूलेंट वसको है कूलेंट व्कूलेंट उसको पड़ा उसमें इंजन को खंडा घिया वह उड़ा को आप यह समझे लगाता है और इसलिए फ्रेंड्स फ्रेंड्स ही ए थोड़ी महेंगी भाइक हो जाती है। विश्चाइब तो दो सीची से स्टार्ट हो जाती है लिक्वीड पॐल टेकनोजी बाइक के अंदर बिड़नी है। और friends उस समय क्या होता है न कि यह जो technology रहती है इसलिए company लगाती है ताकि जो bike रहे वो बहुत ज्यादा और ज्यादा ठंडी हो सके मतलब आप समझ देए कि कित्ती जी liberate होती होगी इसलिए company को liquid full technology लगानी पड़ रहे है बाइक के अंदर तो friends अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसको जरूर लाइक करें और अभी तक आपने मेरा चैनल टेक वाइट सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और मैं आप सभी के लिए जादर से जादर आटो मोबाइल रिलेटेड नहीं प्यों प्रिये है के लेफ उनीख सब्सक्राइब का एम